I've been zoning, I've been zoning.
हे हेलो गाइस, तो कैसे हो सब लोग। तो गाइस आज के वीडियो में हम लोग top eight best tips and tricks देने वाले हैं, जिससे आप CHRONO कैरेक्टर को एकदम लेजेंड की तरह यूज़ करने लगोगे। सो गाइस वीडियो को पूरा एंड तक देखना, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। सो गाइस वीडियो को पूरा एंड तक देखो। अगर आप हमारे चैनल पर न्यू आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन कॉल पर प्रेस कर दो। हम लोग ऐसे ही टिप्स एंड ट्रिक्स का वीडियोज़ लाते रहते हैं। एंड गाइस इस वीडियो का लाइक एम रख रहे हैं गाइस थर्टी एट के लाइक, उम्मीद है आप लोग अड़तीस हज़ार लाइक एम कंप्लीट कर दोगे। एंड एक दोस्त के साथ शेयर भी कर देना ताकि हमारा चैनल डाउन ना हो जाए। सो अभी बढ़ते हैं गाइस हमारा फर्स्ट टिप्स की ओर। सो हमारा जो फर्स्ट टिप्स होने वाला है वो है गाइस मूवमेंट। तो गाइस देखो इस कैरेक्टर को जो मूवमेंट है हर एक कैरेक्टर से ज़्यादा है, ठीक है। मतलब देखो यहाँ पे डीजे आलोक कितने आगे से निकला मेरा, ठीक है। फिर भी मैं गाइस डीजे आलोक को पीछे छोड़ के आगे निकल गया, क्योंकि इसका मूवमेंट जो है थर्टी परसेंट ज़्यादा है। मतलब समझ रहे हो, थर्टी परसेंट मतलब बहुत ज़्यादा होता है। और ये मूवमेंट गाइस आपका तब काम आएगा, शॉर्ट रेंज पे काम आएगा, वन वर्सेस वन में भी मूवमेंट काम आता है और भी काफ़ी जगह पे मूवमेंट काम आता है। सो गाइस मूवमेंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड इस कैरेक्टर का जो मूवमेंट है Free Fire का हर एक कैरेक्टर से ज़्यादा मूवमेंट इसका है गाइस, ठीक है। जैसे देखो यहाँ पे डीजे आलोक मेरे से कितना आगे निकल गया, उसके बाद मैंने इमोट दिखाया, उसके बाद मैंने इसका एबिलिटी यूज़ करके इसको पीछे छोड़ के मैं आगे निकल गया। मतलब समझ रहे हो। सबसे पहले आप इस कैरेक्टर का यूज़ मूवमेंट के लिए कर सकते हो गाइस, बहुत ही ज़्यादा ओपी है। सो ये बढ़ते हैं हमारा सेकंड टिप्स की ओर। सो हमारा जो सेकंड टिप्स है वो ये है गाइस, ये कैरेक्टर अपने शील्ड के मदद से किसी भी डिस्ट्रॉय होने वाले चीज़ को रोक सकता है, जैसे कि ग्रेनेड हो गया, लैंडमाइन हो गया, फ्लैश बैंग हो गया, स्मोक ग्रेनेड हो गया, सारे चीज़ को जो है ये अपने शील्ड के मदद से रोक सकता है गाइस। जैसे देखो इस बंदे ने इतने सारे ग्रेनेड डाला फिर भी मैं बच गया। अगर आपके शील्ड के अंदर ग्रेनेड आ जाता है तो आप मर जाओगे गाइस, ठीक है। तो शील्ड के बाहर ग्रेनेड रहेगा तो आप नहीं मरोगे। एंड क्या होता है गाइस, अगर मैं ग्लू वॉल के कवर पे रहता फिर भी मैं मर जाता, क्योंकि देखो दो तरफ से ग्रेनेड डाल रहे हैं, एक तो लेफ्ट से डाल रहा है, दूसरा राइट से डाल रहा है, तो मेरे पास भागने के लिए कोई उपाय नहीं था। तो मैं अगर ग्लू वॉल के अंदर भी रहता तो भी मर जाता, बट ये शील्ड के वजह से मेरे को चारों तरफ से कवर मिल गया, मतलब लेफ्ट से भी मिल गया, राइट से भी मिल गया, एंड मैं बच गया गाइस, ठीक है। एंड सबसे बढ़िया काम ये तब करेगा जब आप किसी घर के ऊपर चढ़ा हुआ हो और कोई आपके ऊपर ग्रेनेड फेंक रहा है, तब उस टाइम पे आप जो है शील्ड लगा के बच सकते हो गाइस, ठीक है। जैसे देखो यहाँ पे इतने सारे ग्रेनेड फेंका फिर भी मैं बच गया। एंड आपको चारों तरफ से कवर मिलेगा। एक बार अगर आप ये कवर बना लोगे तो ग्रेनेड इसके अंदर से टकरा के जो है पीछे चला जाएगा, बट आप फटोगे नहीं गाइस, ठीक है। तो बहुत ही अच्छा है गाइस ये। एंड इसी के साथ साथ लैंड माइन से भी बचाएगा, उसके अलावा जो ड्रम होता है उससे भी बचाएगा, एंड फ्लैश बैंग से भी बचाएगा, स्मोक ग्रेनेड से भी बचाएगा, डिस्ट्रॉय होने वाला चीज़ से ये बचा लेगा गाइज आपको, ओके। एंड ये सब आप लोगों को पता होगा, बट आगे जो बताने वाला हूँ वो सारे आप लोगों का काम आने वाला है गाइज, ठीक है। तो अभी बढ़ते हैं हमारा थर्ड टिप्स की ओर। सो हमारा जो थर्ड टिप्स है वो है गाइज रस। तो देखो काफ़ी टाइम पे क्या होता है, आप किसी एनिमी को डैमेज तो देते हो बट वो कवर के अंदर रह के हील कर लेता है, मतलब आप जब तक पहुंचते हो तब तक वो हील हो जाता है। बट इस कैरेक्टर को अगर आप यूज़ करते हो, इसका एबिलिटी को यूज़ करके अगर आप रश करते हो तो आप तुरंत जो है उस एनिमी के सामने पहुंच जाओगे और वो बिल्कुल शॉक हो जाएगा एंड आप उसको मार दोगे गाइस, ठीक है। मतलब उसको भी पता नहीं चलेगा कि कब आ गए आप, ठीक है। तो इस कैरेक्टर को यूज़ करके जो है आप रश कर सकते हो बहुत तेज़ी से, क्योंकि इसका मूवमेंट बहुत ज़्यादा है। जैसे देखो यहाँ पे मैंने इसका एबिलिटी यूज़ किया एंड गाइस तुरंत मैं इसके मुंह के सामने घुस के इसको मार दिया गाइस, ठीक है। इसको भी पता नहीं चलेगा कि कब किधर से आके मार दिया गाइस, ठीक है। तो इसका मूवमेंट के वजह से आप रश बहुत अच्छे से कर सकते हो। सो ये बढ़ते हैं हमारा फोर्थ टिप्स की ओर। सो हमारा जो चार नंबर टिप्स है वो है गाइस शॉर्ट रेंज फाइट। तो देखो गाइस शॉर्ट रेंज के अंदर आप जो है एनिमी को सरप्राइज कर सकते हो। मतलब काफ़ी टाइम पे क्या होता है, आपको डैमेज देने के बाद एनिमी रश कर देता है। जैसे देखो यहाँ पे रश जैसे ही किया मैंने यहाँ पे शील्ड बना के इसको मार दिया। सो एक तरह से बोला जाए तो एनिमी को आप जो है धोखा दे सकते हो, मतलब जैसे ही आपको थोड़ा बहुत डैमेज मारेगा वैसे ही आप इसका शील्ड यूज करके उसको मार देना। इससे क्या हो जाएगा, एनिमी जो है शॉक हो जाएगा, एनिमी का गोली आपके ऊपर पड़ेगा नहीं, आपके शील्ड बचा लेगा आपको, बट आपका गोली एनिमी के ऊपर पड़ जाएगा और एनिमी मर जाएगा। जैसे देखो यहाँ पे शील्ड मैंने बना लिया, ये बंदा तुरंत रश किया और तुरंत खत्म गाइस, ठीक है। तो इस तरह से जो है आप शील्ड बना के एनिमी को सरप्राइज कर सकते हो एकदम क्लोज रेंज के अंदर, मतलब बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है गाइस, क्लोज रेंज के अंदर बहुत ज़्यादा काम आएगा ये टिप्स, ठीक है। आपको करना कुछ भी नहीं है, आपको जैसे ही थोड़ा बहुत डैमेज मारता है तुरंत आपको सील बनाना है एंड वो डैमेज देने के बाद तुरंत रश करेगा, तो उसके बाद आपका स्किल का काम दिखाना गाइस, ओके। जैसे देखो इसने रश किया एंड मैंने मार दिया गाइस, ओके। इस तरह से जो है आप इसको यूज कर सकते हो, ठीक है गाइस। सो ये बढ़ता है हमारा फाइव टिप्स की ओर। हमारा जो पाँच नंबर टिप्स है वो है गाइस लॉन्ग रेंज फाइट। तो देखो काफ़ी टाइम पे क्या होता है, लॉन्ग रेंज पे आपको काफ़ी ज़्यादा डैमेज देता है एंड आप ग्लू वॉल लगाते लगाते मार देते हैं बंदे, ठीक है। तो उस टाइम पे क्या करना है, आपको जस्ट CHRONO को यूज़ कर लेना है एंड आपको कुछ टाइम के लिए बचा लेगा गाइस, ठीक है। CHRONO मतलब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एंड लॉन्ग रेंज पे अगर आप CHRONO यूज़ करते हो ना, कोई बंदा आपका CHRONO फोड़ेगा नहीं गाइस, क्योंकि उसको पता है जब तक आप मतलब वो फोड़ेगा तब तक आप जो है उसको डैमेज मार सकते हो। तो लॉन्ग रेंज पे आपको टच तक नहीं करेगा कोई, क्योंकि आप तो शील्ड के अंदर रहोगे एंड वो जो एनिमी रहेगा वो शील्ड के बाहर रहेगा, तो वो अगर आपका शील्ड फोड़ेगा तो उसको जो है बाहर से फोड़ना पड़ेगा, तो वो फोड़ेगा नहीं गाइस। तो लॉन्ग रेंज पे भी काफ़ी ज़्यादा काम आने वाला है CHRONO. सो ये बढ़ता हमारा सिक्स टिप्स की ओर। तो हमारा जो छः नंबर टिप्स है वो है गाइस, देखो आप काफ़ी टाइम पे जो है वेस्ट अपग्रेड करते हो, जोन प्रिडिक्ट करते हो, काफ़ी टाइम पे खुले जगह पे जो है लूट बॉक्स पड़ा रहता है तो उसको लूटते हो, उस टाइम पे जो है आप इस CHRONO कैरेक्टर को यूज़ कर सकता है। एंड सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट, आपका टीममेट अगर डाउन हो जाता है तो उस टाइम पे आप CHRONO कैरेक्टर को यूज़ करके जो है हील भी कर सकते हो अपने टीममेट को, मतलब रिवाइव तो हो जाएगा कंफर्म गाइज, ओके। ये आपका जो शील्ड है ये 600 डैमेज तक सहन कर लेगा guys, okay. And long range पे भी अगर आपका टीममेट डाउन हो जाता है तो तुरंत जाके CHRONO बनाओ एंड आप रिवाइव कर लो, आपको मार नहीं पाएगा इजीली गाइज, ओके। सबसे बेस्ट कैरेक्टर यही है गाइज अभी बोला जाए तो, क्योंकि गाइज देखो इसका बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स है, ठीक है। जैसे देखो यहाँ पे मेरा टीममेट डाउन हो गया था, फिर भी मैंने बचा लिया CHRONO की मदद से। अगर ग्लूवल नहीं होगा तो भी बचा लोगे। सो ये बढ़ता हमारा सात नंबर टिप्स की ओर। तो मैं जो सात नंबर टिप्स है वो डिसएडवांटेज है। देखो अगर आप CHRONO यूज़ करके अगर आपको लगता है कि गाड़ी को रोक लेगा chrono, तो गाड़ी को रोक नहीं सकता chrono, तो ये इसका डिसएडवांटेज है। बट गाड़ी के सामने आप ग्लूवल लगाओगे तो अटक जाएगा गाड़ी, ठीक है। बट chrono लगा के अगर आप खड़े हो एक जगह पे इमोट दिखा रहे हो तो भाई ऐसा मत करना, वरना मर जाओगे। एंड काफ़ी सारे बंदे को ये भी लगता है कि ड्रॉप से भी बचा सकते हैं chrono, तो देखो ड्रॉप का जो पावर होता है वो बहुत ज़्यादा होता है, तो chrono क्या कोई भी नहीं बचा सकता ड्रॉप से। अगर ड्रॉप गिरेगा सर पे तो एलिमिनेट सीधा हो गए हो गए, ठीक है। तो इन दोनों चीज़ से बच के रहना। सो ही बढ़ता है हमारा 8 नंबर टिप्स की हो, तो हमारा जो 8 नंबर टिप्स है तो काफ़ी टाइम पे आपका स्क्वाड मेट जो है खत्म हो जाता है पहले ही, तो आप जो है chrono कैरेक्टर का यूज़ करके बहुत दूर निकाल सकते हो, मतलब सर्वाइव करने निकल सकते हो गाइस, ठीक है। मतलब बंदे को पता तक नहीं चलेगा कि किधर से किधर भाग गया बंदा। तो काफ़ी सारे टिप्स एंड ट्रिक्स मैंने दिया, उम्मीद है आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो सब्सक्राइब कर देना चैनल को। मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक के लिए बाय गाइस।